श्री गणेशायनमा देवशेरी एकादशी व्रत कथा कि है नारद तुमने कल्यूगी जीवों के अधार के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है क्यूंकि देवशेरी एकादशी का व्रत सब व्रतों में उत्तम है, इस व्रत से समस्थ पापनश्ठ हो जाते हैं और जो मनश इस व्रत को नहीं करते वे नर्ग गामी होते हैं, इस व जीवादी और महान प्रतापी था, वह अपनी प्रजा का पुत्र की भांति पालन किया करता था, उसकी सारी प्रजा धंधानी से भरपूर और सुखी थी, उसके राज में कभी अकाल नहीं पड़ता था, एक समय उस राजा के राज में तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई और अकाल पड़ गया, प्रजा अन की कमी के कारण अतिन दुखी हो गई, अन के ना होने से राजी में अयग्यादी भी बंध हो गए, एक दिन प्रजा राजा के पास जाकर कहने लगी, हे राजा सारी प्रजा तराही तराही पुकार रही है, क्योंकि समस्त विश्व की स्रि आप लोग ठी कह रहे हैं, वर्षा से ही अन उत्पन होता है, और आप लोग वर्षा ना होने से अतिन दुखी हो गए है, मैं आप लोगों के दुख को समझता हूँ, ऐसा कहकर राजा कुछ सेना साथ लेकर वन की तरफ चल दिया, वह अनेक रिशियों के आश्रम में ब्रहम पूछा, राजा ने हाथ जोड़कर विनित भाव से कहा, कि हे भगवन सब प्रकार से धर्म पालन करने पर भी मेरे राज में अकाल पढ़ गया है, इससे प्रजा अतिन्त दुखी है, राजा के पापों के प्रभाव से ही प्रजा को कष्ट होता है, ऐसे शास्रों में कहा है जब मैं धर्मानुसार राजी करता हूँ, तो मेरे राज में अकाल कैसे पढ़ गया, इसके कारण का पता मुझको अभी तक नहीं चल सका, अब मैं आपके पास इसी संधे के निवारण के लिए आया हूँ, प्रपा करके मेरे इस संधे को दूर कीजिए, साथी प्रजा के करने का कोई उपाय बताईए, इतनी बात सुनकर रिशी कहने लगे कि हे राजन या सत्यूग सब यूगों में उत्तम है, इसमें धर्म को चारो चरण सम्मिलित है, अर्थात इस यूग में धर्म की सबसे अधिक उन्नती है, लोग भ्रह्म की उपासना करते हैं और केवल भ् के कारण आपके राजम में वर्षा नहीं हो रही है, इसलिए यदि आप रजा का भला चाहते हो, तो उस शुद्र का वद कर दो, इस पर राजा कहने लगा कि महराज में उस निरप्रा तपसिया करने वाले शुद्र को किस तरह मार सकता हूं, आप इस दोश से छुटे का वर्षा होगी और प्रजा सुख प्राप्त करेगी क्योंकि इस एकादशी का वरत सब सिध्यों को देने वाला है और समस्थ उपद्रवों को नाश करने वाला है, इस एकादशी का वरत तुम प्रजा सेवक तथा मंत्रियों सहित करो, मुनी के इस वचन को सुनकर राजा आपने नगर को वापस आया और उसने विधी पुर्वक पद्मा इकादशी का वरत किया। उस वरत के प्रभाव से वर्षा हुई और प्रजा को सुख पहुंचा। अथा इस मास के इकादशी का वरत सब मनिशों को करना चाहिए। यह वरत इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ति को देने वाला है। इस कथा को पढ़ने और सुनने से मुनिश के समस्त पापनश्ट हो जाते हैं। एक बार प्रेम से बोलिए। राधे राधे।